श्री मनोहर माणिक प्रभु महाराज की समाधि के बाद सन 1877 में श्री सद्गुरु मार्तंड माणिक प्रभु महाराज अपनी आयु के सोलहवें वर्ष पीठासीन हुए। प्रदीर्घ काल तक गुरुस्थान को विभूषित करने के पश्चात वृद्धावस्था में शारीरिक व्याधियों के कारण जब उनका स्वास्थ्य अत्यंत क्षीण हुआ, तब महाराज श्री के करीबी लोगों ने साहस जुटाकर महाराज श्री से उनके उत्तराधिकारी के नियुक्ति की बात छेड़ी तो आवेश में महाराज श्री बोले, अरे मूर्खों, तुमने ऐसे कैसे सोच लिया कि मैं अब नहीं रहूँगा? सदा के लिए मैं ही मेरी गद्दी पर बैठने वाला हूँ। तुम सब व्यर्थ में अपनी क्षमता से बाहर के विषय सोचकर परेशान क्यों हो रहे हो? आगे की चिंता करने वाला मेरा प्रभु समर्थ है। उसको अपनी चिंता नहीं होगी तो और किसको होगी? महाराज श्री के इस उत्तर को सुनकर सब निरुत्तर हुए और उस दिन के बाद फिर किसी ने भी इस विषय पर चर्चा तो क्या, विचार करना भी छोड़ दिया। गुरुवार 12 मार्च सन 1936 फाल्गुन वद्य चतुर्थी को श्री मार्तंड माणिक प्रभु महाराज अपनी आयु के पचहत्तरवें वर्ष स्वस्वरूप में लीन हुए। शाकाब्दे मुनिभूत दिग्गजधरा मासे सिते फाल्गुने तुर्यायाम दिवसेश्वरे गुरुवरे करके च लग्ने दिवा। लीला मानवदेह कार्यकुशलो यश्च स्वयं दीप्तिमान मार्तंड प्रभुणा तु चेतनमयी शश्वप्तियाराधिता। साठ वर्षों के सुदीर्घ कार्यकाल में महाराज श्री के दिव्य तेज से प्रभु संप्रदाय की विलक्षण अभिवृद्धि हुई और उनकी शरण में आए असंख्य भक्तजनों ने अपना उद्धार साध्य किया। महाराज श्री की सत्यासीवीं पुण्यतिथि के अवसर पर हम श्री चरणों में अत्यंत कृतज्ञतापूर्वक नतमस्तक होते हैं। प्रतिवर्ष वेदांत सप्ताह महोत्सव के तीसरे दिन चतुर्थी को पुण्यतिथि निमित्त महाराज श्री की महापूजा तथा आराधना संपन्न की जाती है। श्री जी ब्राह्मणों की विधिवत पूजा करते हैं, जिसके पश्चात भजन और मंत्रघोष के बीच ब्राह्मण भोजन संपन्न होता है। पुण्यतिथि का यह कार्यक्रम तीर्थ प्रसाद एवं भंडार खाने में महाप्रसाद के साथ परिपूर्ण होता है।